Our next important question question number four देख सकते हैं आप सीबीएसई 2012 में आया हुआ है। The angle of depression from the top of a tower भाई इसमें क्या है? सिर्फ़ और सिर्फ़ फिगर का खेल है। तो अपने क्वेश्चन की फिगर बनाते हैं। angle of depression निकालना है from the top of a tower tower के टॉप से, से कह रहा है of a point A on the ground ground पर कोई पॉइंट ए है और ये आपकी टावर है। ठीक है? बी सी ठीक है? बी सी इसके लेवल में एक पॉइंट होगा, ऐसे देखो। और आप क्या देख रहे हो भाई, यहाँ पे लाइन ऑफ़ ऑब्जर्वर बनाओगे आप, ठीक? यहाँ से आप नीचे देख रहे हो इस पॉइंट को ए पॉइंट को, और जो angle of depression है वो है आपका थर्टी डिग्री ठीक है? On a moving distance of twenty metre from the point A towards the foot of the tower यहाँ से आप 20 मीटर की दूरी चले इस टावर की तरफ़, यहाँ से आप 20 मीटर की दूरी चले इस टावर की तरफ़, यानी कि 20 मीटर दूर चले आप इस टावर की तरफ़ तो जो angle of elevation बना, यानी कि पॉइंट बी से अब आप टावर के टॉप को देख रहे हो, यानी कि जो angle of elevation बना दैट इज़ 60 डिग्री अब angle of elevation बन रहा है तो क्या बन रहा है? 60 डिग्री इसको आप कह दो सी डी क्योंकि बी पॉइंट यहाँ पे मेंशन हो गया। Find the height of the tower tower की हाइट निकालनी है and its distance from the point A और पॉइंट ए से हमारी इसकी डिस्टेंस निकालनी है। फिगर को कंप्लीट करते हैं। देखो ये थर्टी डिग्री है, ये इसके पैरेलल होगा, ये ट्रांसवर्सल होगी तो ये भी आपका थर्टी डिग्री होगा। ये ट्वेंटी है, ये पूरा एक्स है तो इतना आपका एक्स माइनस ट्वेंटी होगा, मीटर होगा। हाइट मैंने एच मीटर मानी, यानी कि मुझे वैल्यू निकालनी है एक्स की एंड एच की। Find the height of the tower and the distance from the point A तो लेट द अब देखो हमने फिगर बना ली तो क्वेश्चन की कोई ज़रूरत नहीं रह जाती, बस फिगर को देखो, दो ट्राइंगल मिल रहे हैं, ये वाला और ये वाला, इन दोनों ट्राइंगल से हम क्या निकाल लेंगे अपनी required value. Let the height of the tower be h metre and the distance of the tower from point A be x metre ठीक है? अब ट्राइंगल देखो, पहले मैं लगाती हूँ in triangle A C D इस पूरे ट्राइंगल में, ठीक है? एच और एक्स में रिलेशन आ जाएगा तो सेकंड ट्राइंगल में रिमूव करने का काम करेगा वो। तो ए सी डी भाई हमेशा क्या ही लगेगा? टेन ही लगेगा, क्योंकि थीटा के सामने पी और ये भी टेन थर्टी होगा आपका C D by A C. Tan thirty होता है one by root three, C D है एक्स और ये है आप, सॉरी सी डी है एच और आपका ए सी है एक्स, तो एच रूट थ्री आया आपका एक्स क्रॉस मल्टीप्लाई करके। इसको कह दो फर्स्ट। अब हम एक्स की जगह क्या रखेंगे? एच रूट थ्री। अब लेते हैं in triangle B C D, In triangle B C D B C D में लो आप tan sixty D C by B C tan sixty होता है रूट थ्री डी सी है आपकी एच और बी सी है आपकी एक्स माइनस ट्वेंटी ठीक है? यहाँ पे रूट थ्री क्रॉस मल्टीप्लाई आपकी ये आएगी। एक्स की जगह आप क्या रखोगे? एच रूट थ्री कैलकुलेशन ध्यान से करना। एक्स की जगह क्या रखोगे? H root three h root three minus twenty is equal to h है ना? फ्रॉम फ़र्स्ट से मैंने इसको पुट किया है। फ्रॉम इक्वेशन फ़र्स्ट अब देखो एच रूट थ्री मतलब एच रूट थ्री की मल्टीप्लाई रूट थ्री से करोगे थ्री एच आएगा क्योंकि root three root three three होता है और ये आएगा आपका माइनस का twenty root three is equal to h इसको इधर ले आओ थ्री एच माइनस एच उसको इधर ले जाओ ट्वेंटी रूट थ्री ये आपका आया two h is equal to twenty root three यहाँ से एच की वैल्यू कितनी आई? टेन रूट थ्री मीटर अब देखो रूट थ्री की वैल्यू रखना चाहो मेंशन नहीं है। अगर मेंशन नहीं है तो हम रखेंगे वन पॉइंट सेवन थ्री टू या तो ऐसे ही छोड़ दो, ना तो ऐसे रख दो। तो आपकी कितनी आएगी? Seventeen point thirty two metre height of the tower आ गई। दूसरा आपको क्या निकालना है? एक्स एक्स क्या है? एक्स है एच रूट थ्री यानी कि ten root three into root three root three root three होता है थ्री थ्री इंटू टेन यानी कि थर्टी मीटर। तो देखो, आप इसके बाद लिखोगे the required height of the tower is seventeen point thirty two metre and the distance of the tower from the point A is thirty metre. Question यहीं पर होता है कंप्लीट। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.